नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel PS coaching centre में। दोस्तों, यदि आप एक CSC VLE हैं अर्थात कॉमन सर्विस सेंटर संचालक हैं और आप eShram Card बनाने का कार्य कर रहे हैं तो यह वीडियो आपके लिए अति महत्वपूर्ण है। दोस्तों, CSC की तरफ से सभी VLE भाई के लिए जो eShram Card बना रहे हैं एक नोटिस जारी किया गया है। इस नोटिस को जानना आपके लिए अति आवश्यक है। यदि आप इस नोटिस को नहीं जानते हैं तो हो सकता है कि आप कोई ना कोई गलती कर दें और आपका CSC ID block हो जाए और आपको eShram Card का कमीशन भी ना मिले, तो बहुत सारी परेशानियां खड़ा हो सकती है। अतः इस नोटिस को जानना आपके लिए अति आवश्यक है। अतः आप इस वीडियो को पूरा देखिए। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और जान लेते हैं कि CSC की तरफ से VLE के लिए कौन सा नोटिस जारी किया गया है। लेकिन इससे पहले यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो आपसे रिक्वेस्ट है कि इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि यहाँ से CSC की पल पल की खबरें आपको मिलती रहती है। तो जो भी सरकारी योजना होता है उसके बारे में सबसे पहले आपको जानकारी मिलता है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और जान लेते हैं कि CSC की तरफ से VLE के लिए कौन सा नोटिस जारी किया गया है। इसे जानने के लिए हम लोग ट्विटर पर आ जाते हैं। यहाँ ट्विटर पर देख सकते हैं CSC ई गवर्नमेंट की जो ऑफिशियल ट्विटर हैंडल है उसके द्वारा ट्वीट किया गया है। आप यहाँ देख सकते हैं लिखा गया है attention VLE, do not use same mobile number for multiple eshram registration, यानी मल्टीपल eShram registration के लिए आप सेम मोबाइल नंबर उपयोग न करें। इसके बाद लिखा गया one mobile number can be use for maximum 3 eShram registration, यानी एक जो मोबाइल नंबर है 3 रजिस्ट्रेशन के लिए उपयोग किया जा सकता है, लेकिन उससे ज़्यादा आप उपयोग नहीं कर सकते हैं। फिर नीचे लिखा गया है CSC ID of VLE doing multiple registrations with same number will be blocked and they will be received commission for such registration। यानी यहाँ बताया जा रहा है कि यदि आप सेम मोबाइल नंबर से 3 से ज़्यादा रजिस्ट्रेशन करते हैं तो आपका आईडी भी ब्लॉक हो जाएगा और आपको कमीशन भी नहीं मिलेगा। अतः आप सावधान हो जाएं, यदि आप एक ही मोबाइल नंबर से बार बार eShram Card बना रहे हैं, रजिस्ट्रेशन कर रहे हैं तो ऐसा न करें, अन्यथा आपको कमीशन भी नहीं मिलेगा और आपका CSC ID भी ब्लॉक हो जाएगा। तो ये सूचना आपको देना था, आप इस पर ध्यान रखें और ऐसी गलती न करें। तो चलिए फिर मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, जय VLE साथियों।